जल के बिना जीवन संभव है। जल पीने, घरेलू कार्य तथा सिंचाई इत्यादि हेतु आवश्यक है। जल की कमी एवं दुरुपयोग से खाद्यान्न सुरक्षा, मानव स्वास्थ्य एवं विकास कार्यों पर बुरा असर पड़ता है। पर्वतीय क्षेत्र में पेयजल समस्या मुख्यतः जल स्रोतों के सूखने, पहाड़ी कस्बों की बढ़ती जनसंख्या को जल आपूर्ति, प्रति व्यक्ति जल उपयोग में वृद्धि, जल प्रदूषण इत्यादि के कारणों से उत्पन्न हुई है। खासकर पहाड़ी राज्यों में आए दिन जल की कमी को लेकर आपसी विवाद बना रहता है। pauri garhwal का जुराला तलसारी गांव भी पेयजल की समस्या से जूझ रहा है। ग्रामीणों का आरोप है कि गांव में पानी के स्रोत सूख गए हैं। विभागीय लापरवाही के चलते उन्हें पीने की बूंद तक नसीब नहीं होती है।
इस समय हम पौड़ी जल संस्थान के ऑफिस में पहुँचे हैं, जो कि मुख्य कार्यालय होता है ज़िले का, सारे ज़िले को सप्लाई करता है, पानी की व्यवस्था करता है। और इस समय तो मेरे ख्याल से पानी की बड़ी समस्या है, गर्मी भी ज़्यादा है और से जंगलों में आग लगी है जिससे सारे स्रोत सूख गए। तो उसका जंग आग लगने का कारण भी कुछ ऐसा है कि पानी के स्रोत सूख रहे हैं। लेकिन आप अपनी जगह सही हैं, आप बिल देते होंगे, आप लोग
जी जी बिल देते हैं।
आप बिल देते हैं तो पानी की सप्लाई आप डिमांड लेके आए हैं। आपके ये टैंक कहाँ है आपका?
गिरगांव
गिरगांव में। कहाँ है प्रधान जी?
जी जी जी
आप प्रधान जी हैं? हाँ, क्या समस्या आपकी ज़रा बताइए हमें, एस टी वी वालों को सब।
देखिए सर कि हमारे गांव में सबसे बड़ी समस्या है पानी की। हमारा पानी आता है गजड़ गिरगांव पेयजल योजना से, लेकिन गर्मियों में तो चलो स्रोत सूखता ही सूखता है, लेकिन हमारा स्रोत दिसंबर के महीने में भी सूखा हुआ है।
हम्म हम्म
कि हर बार अब मेरे गांव में है दो गांव, राजस्व ग्राम तलसारी जुराला भी है, लेकिन हमेशा पानी की समस्या बनी हुई रहती है। जी
तो आपने यहाँ पे जो फिटर होगा उससे शिकायत की या यही से शिकायत दी, S D O S D O साहब से शिकायत की,
जी कई बार लिखित शिकायत बड़े साहब बड़े साहब से अधिशासी से महेंद्र जी सर से लिखित रूप में शिकायत कर रखी है।
उन्होंने फिर क्या आश्वासन दिया आपको?
आश्वासन दिया था कि आपके उसमें सुधारीकरण होगा, पानी की बढ़ोतरी होगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ।
वो पाइपलाइन कब से बनी हुई है, नवी है या पहले पुरानी है?
नहीं नहीं पुरानी है सर।
पुरानी है। उसका जीर्णोद्धार के लिए आपने प्रस्ताव दिया था?
प्रस्ताव क्या सर, वो दो बार उसका वो हो गया है, जीर्णोद्धार हो गया है।
अच्छा, जीर्णोद्धार भी हो चुका है, फिर पानी क्यों नहीं आ रही?
जी जी
समस्या कहाँ पर है?
सर, सबसे बड़ी समस्या है फीटर की। फीटर साहब समय समय पर स्रोत पे नहीं जाते हैं, जो सबसे बड़ी समस्या है कि फीटर साहब अगर स्रोत पे बार बार जाएं, समय पे अगर सफाई सफाई कर दे तो पानी आ सकता है।
फिटर को आप लोगों ने अपनी समस्या बताई तो फिटर साहब भी कुछ कुछ कहते होंगे कि मैंने नहीं आना है, कि मेरे से नहीं जा सकता, मैं नौकरी नहीं करनी, कुछ ना कुछ तो कहते होंगे।
सर सर फीटर साहब है संविदा के आदमी, तो वो नहीं कर पाते हैं।
आदमी संविदा हो चाहे रेगुलर हो, गवर्नमेंट का अगर एक पैसा लेता है वो भी मुलाजिम है, जो लाख रुपया लेता है वो भी मुलाजिम है, जाना पड़ेगा उसको।
जब जब बड़े साहब से बात हो गई तो सब पीटर साहब तो बड़े साहब के आदेश का पालन नहीं कर पा रहे, तो हमारा क्या पालन करेंगे।
जो उनके बॉस हैं उनकी कहना नहीं मान पा रहे हैं, तो हमारे क्या कहना मानेंगे।
प्रस्ताव बनाओ और विभाग का उसमें साइन करके और जिला अधिकारी के पास ले जाओ, आपकी समस्या समाधान होगी।
सर यहाँ से फिर बिल बिल ऐसा है, तेरह सौ रुपया बिल आ रहा है पानी का, तेरह सौ रुपये बिल एक आदमी पे आ रहा है।
कि, कितने महीने का?
एक साल भर का।
एक साल भर का तेरह सौ रुपया। प्राइवेट प्राइवेट कनेक्शन है या सार्वजनिक है?
तेरह सौ रुपये। प्राइवेट नहीं है, सार्वजनिक है,
सरकारी है ना, सबके सरकारी है। अभी
सरकारी है, सार्वजनिक उस पर तेरह सौ रुपये का एक एक कंटेनर में बिल आ रहा है।
गलती करता बिल नहीं
अब बताओ।
के हिसाब से क्या नौ सौ आ रहा है, क्या तेरह सौ रुपया, क्या बारह सौ रुपया रह गया है बिल।
हाँ,
तो फिर तो
और पानी के एक एक बर्तन
और पानी पानी अगर प्रतिदिन आएगा तो आधा घंटे से ज़्यादा पानी नहीं आता है।
तो जनता परेशान है, थोड़ी आता
आप वहाँ पर मुआयना करो सर, वहाँ पर
हम्म
एक एक बर्तन आ रहा है सब कैसे में
आप देखो वहाँ पर पानी आ रहा है, आप वहाँ पर देखो, किसी का अधिकारी को भेजो। अगर हम झूठ कह रहे हैं तो आप वहाँ पर मुआयना कर सकते हो कि पानी की क्या समस्या है हमारे गांव में।
नहीं। हमारे गांव में
सर, हम
हमारे गांव में
हेडपंप है,
इसीलिए आए हैं कि सरकारी आदमी भेजो वहाँ अपने कर्मचारी।
सबसे बड़ी पानी की दिक्कतें हैं, कोई अधिकारी वहाँ आने को राजी नहीं है।
तो आप आपने अधिशासी अभियंता से अपनी शिकायत दर्ज की है, करवाई है, उन्होंने आपको क्या आश्वासन दिया?
हमने यहाँ से आश्वासन क्या दिया कि पानी आ जाएगा आ जाएगा, लेकिन अभी तक पानी दिसंबर से अभी तक गर्मी इतनी हुई भी नहीं शुरू, पानी की दिक्कतें सामने आने
वो पानी कब कब काम
तुम कह रहे घर घर में नल आ रहे, अब तुम जाओ घर घर में नल आ रहे, कब तक आए घर घर में नल?
लगी है। अब बताओ सर हम क्या कर सकते हैं, हम अधिकारी के पास भी आ जाके दौड़ दौड़ के भटके, अब हमें आश्वासन मिल ही नहीं रहा है संतोषजनक।
अब क्या करना उस नल में, हमने तो पानी नहीं आ रहा उसमें तो
जबकि जबकि सर इस पे अभी चार पाँच महीने पहले तीन लाख रुपए का खर्च हुआ है स्रोत पे, और तभी पानी हमें भरपूर नहीं मिल रहा है।
भरपूर ना बर्तन में पूरा नहीं मिल, एक
हाँ, एक बर्तन पानी नहीं मिल रहा है
एक।
आज नहीं यहाँ पर अधिशासी अभियंता से आप मिले हैं, उन्होंने क्या आश्वासन दिया आपको?
ती, तीन चार महीने आज भी आई नहीं।
पानी आएगा, लेकिन जब से मैंने दो बार पत्र चलाया है तब से अभी तक सरकार कोई वो नहीं उसमें।
आपने उनको प्रार्थना पत्र जो दिया है ना, उसकी फोटो कॉपी लेके और जिला अधिकारी से संपर्क कीजिए आप, और आपका समाधान पूर्ण
ठीक है ठीक है सर।
एक भाना पानी में कितना मन खाना कभी
हो जाएगा।
हमें कुछ नहीं चाहिए, हमें पानी चाहिए, रोड चाहिए, हमें अपनी मेहनत से खा रहे हैं हम, सरकार से कोई कुछ नहीं मिलता हमें।
बस हमें सिर्फ पानी चाहिए, रोड चाहिए, पानी वही तो।
कुछ के जालो हमारे घर, अरे हमारे कर्मचारी को भेजो।
तो मान मनुष्य के लिए पानी तो सबसे पहले है, अगर पानी होगा तो सब कुछ करेगा।
मेन प्राथमिकता पानी है।
पहले प्यास बुझाएगा, फिर नहाएगा, फिर कपड़े धोगा, जानवरों को पिलाएगा, खेती करेगा।
कह रहे शौचालय में जाओ, शौचालय में कहाँ जाएंगे, शौचालय में पानी नहीं है।
पानी जल ही जीवन है। तो इस समय आप ये लोग देख रहे हैं, गिरगांव से गिरगांव से आए आप लोग, गिरगांव से अपनी पानी पानी की समस्या लेके जल संस्थान के ऑफिस में, जिला ऑफिस जो है पौड़ी में, वहाँ आ चुके हैं और अपने आठ दास लेके यहाँ लगे हुए हैं। धन्यवाद।